सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जैसे कि बाल विकास के इंपॉर्टेंट बिंदु स्टडी मटेरियल की बात हम कर रहे हैं, तो इससे पहले हमने सेकंड पार्ट देखा था, अगर आपने नहीं देखा है साइड में आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज हम देखेंगे इसका थर्ड पार्ट। तो सबसे पहले हम अधिगम यानी कि जो सीखना है उससे संबंधित कुछ डेफिनेशन देखेंगे, उसके बाद हम जो पॉइंट हैं उनकी बात करेंगे। तो स्किनर की डेफिनेशन है, जो सीखना है वो व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। इस अधिगम जो आप चैप्टर देख रहे हैं इससे रिलेटेड काफ़ी बार पूछी जाती हैं डेफिनेशन, तो यहाँ पर चार पांच डेफिनेशन है, आप इनको जरूर याद कर लीजिएगा। तो पहली हमारी जो है ये स्किनर की डेफिनेशन है, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की जो है वो प्रक्रिया है। दूसरी डेफिनेशन की बात करें तो दूसरी हमारी वुडवर्थ की है। इन्होंने कहा था नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया जो है वो सीखने की प्रक्रिया है। यहाँ पर दो बार नवीन आ रहा है तो थोड़ा सा आप इस टाइप से कनेक्ट करके इसे याद रख सकते हैं। नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया जो है वो सीखने की प्रक्रिया। इन्होंने कहा था कि सीखना है तो कुछ नवीन सीखिए, यदि आप पुरानी ही चीज़ें सीख रहे हैं तो वो जो है वो व्यर्थ है। व्यर्थ से आप याद रख सकते हैं वुड वर्थ, वर्थ और व्यर्थ, इस टाइप से आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तीसरी हमारी डेफिनेशन है क्रो एंड क्रो की। इन्होंने कहा था कि सीखना जो है वो आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन है। तीन चीज़ें यहाँ पर आ रही हैं, आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का। तो आप इस टाइप से याद रख सकते हैं कि दो लोग हैं क्रो एंड क्रो, और ये जो है वो तीन बातें बता रहे हैं। आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन जो है कहा था क्रो एंड क्रो ने। अगला हमारा पॉइंट है या अगली हमारी डेफिनेशन है गेट्स व अन्य की। इन्होंने कहा था कि सीखना जो है वो अनुभव और प्रशिक्षण द्वारा जो है वो व्यवहार में परिवर्तन है। मतलब कि जैसे आप किसी भी कोचिंग के गेट पर जाते हैं तो क्या होता है, वहाँ पर आप सीखते हैं, अनुभव प्राप्त करते हैं या प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं। तो इस टाइप से आप कनेक्ट करके इसे याद रख सकते हैं कि किसी भी कोचिंग के गेट पर आप जाते हैं तो सीखना, अनुभव और प्रशिक्षण, इन तीनों ही द्वारा जो व्यवहार में परिवर्तन होता है वही हमारा जो है वो अधिगम है। देखिए आपको जो प्रश्न आते हैं TET CTET के लेवल पर, उनमें ये डेफिनेशन दे रखी होती है, तो आपको कीवर्ड ही पकड़ने होते हैं जिससे आप पहचान कर सकें। आपको लिखनी नहीं होती है, तो आपको रटनी नहीं, केवल पहचाननी है, तो इस आधार पर आप पहचान सकते हैं। इसके अलावा ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। बात करते हैं अगली डेफिनेशन की। अगली हमारी क्रॉनबैक की। इन्होंने कहा था कि सीखना जो है अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन द्वारा व्यक्त होता है। तो व्यवहार में परिवर्तन सीधे सीधे आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं।
लास्ट हमारी है डेफिनेशन मॉर्गन एवं गिलीलैंड की। इन्होंने कहा था सीखना अनुभव के परिणाम स्वरूप प्राणी के व्यवहार में परिमार्जन है जो प्राणी द्वारा कुछ समय के लिए जो है वो धारण किया जाता है। तो ये सभी हमारी डेफिनेशन हो गई सीखना यानी कि अधिगम से। अब कुछ बात करते हैं महत्वपूर्ण बिंदुओं की। तो पहला हमारा महत्वपूर्ण बिंदु है अधिगम की दार्शनिक आधार पर व्याख्या जो है वो किस मनोवैज्ञानिक ने की थी? तो ये जो है वो फ्रोबेल ने की थी, फ्रोबेल ने जो है वो की थी। अगला है सीखने में थकान, आदत और जो वातावरण है उसका जो है वो प्रभाव पड़ता है, यानी कि सभी जो है वो प्रभावित करते हैं सीखने को। अगला है कि किस व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक ने शिक्षण का पुनर्बलन सिद्धांत दिया था। यहाँ पर पूछा जा रहा है व्यवहारवादी सिद्धांत, इसीलिए जो है यहाँ पर बी एफ स्किनर आपका सही हो जाएगा। केवल पुनर्बलन आपसे पूछा गया हो तो हल ने जो है ये पुनर्बलन का सिद्धांत दिया था। अगला है कि किस विधि सीखने के सामाजिक संदर्भ के संबंध में विद्यार्थियों के अधिगम प्रक्रिया को लाभ पहुंचाती है? तो जो समूह परिचर्चा है और स्वयं अध्ययन तथा एक से एक अधिगम जो है यही जो है हमारा हो जाएगा। इस ये विधि जो है वो सीखने के सामाजिक संदर्भ के संबंध में विद्यार्थियों के अधिगम प्रक्रिया को लाभ पहुंचाती है। अगला हमारा पॉइंट है कि आप कक्षा का ध्यान जो है वो केंद्रित कर सकते हैं, तो किस प्रकार? उद्दीपन परिवर्तन द्वारा। उद्दीपन परिवर्तन द्वारा जो है आप कक्षा का ध्यान जो है वो केंद्रित कर सकते हैं। उद्दीपन क्या होता है? उद्दीपन वो होता है जो हमारा लक्ष्य होता है। जैसे कि आप इस समय TET की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सरकारी नौकरी पाना है, तो आपके लिए सरकारी नौकरी लक्ष्य है, तो यही जो है आपका उद्दीपन हो जाएगा। और उस उद्दीपन को पाने के लिए जो आप क्रिया करते हैं उसे आप अनुक्रिया कहते हैं। जैसे कि आप तो कोचिंग कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो वो जो है आपकी अनुक्रिया हो जाएगी। अगला है हमारा, यदि छात्रों को स्वयं कार्य करने की स्वायत्तता व नियंत्रण दिया जाए तो जो शिक्षण है और जो अधिगम है वो प्रभावी हो सकता है, यही आपका सही हो जाएगा। अगला है बच्चा सीखता है तो जो है ये कई प्रकार से सीखता है। अगला पॉइंट की बात करते हैं तो सीखने की जो प्रक्रिया है उसमें विद्यार्थी द्वारा की गई त्रुटियों के संबंध में आपकी दृष्टि में सर्वोत्तम कथन कौन सा है? तो जो त्रुटियां हैं वो अधिगम प्रक्रिया का एक भाग है। त्रुटियां होना एक स्वाभाविक सी जो है वो चीज़ है। अगला है कि सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान क्या है? तो ये ध्यान में रखिएगा, जिज्ञासा जो है वो होता है। अलग-अलग ऑप्शन में आपको देखने को मिल सकते हैं, तो जिज्ञासा जो है वो सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान है। अगला है कि प्रयास व जो त्रुटि है उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो है वो क्या है? तो वो जो है लक्ष्य है। अगला पॉइंट है हमारा कि प्रतिक्रिया का विलोप होना, यानी कि विलोप हम कहते हैं किसी चीज़ का गायब होने के सेंस में, तो होना जो है वो अधिक कठिन है। तो कब? जब आंशिक पुनर्बलन हो या कह सकते हैं आंशिक पुनर्बलन के बाद।
अगला है अधिगम का श्रेणी क्रम से संबंधित है, तो ये जो है वो गैगने हैं। इसके अलावा किसी ने इससे पहले वाले वीडियो में ये भी कहा था कि लास्ट में प्रश्न भी जरूर पूछा करिए, तो प्रश्न के लिए मैं अलग से आपके लिए हंड्रेड जो क्वेश्चन है उसकी सीरीज लेके आऊँगा। जो प्रश्न आपके बार-बार जो है वो रिपीट होते हैं उस टाइप के क्वेश्चन की पूरा एक ही वीडियो में आप प्रैक्टिस करिएगा, इसलिए मैंने इसमें प्रश्नों को जो है वो शामिल नहीं किया है। अगला है कि व्यवहार में होने वाले स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं वो उनको क्या कहा जाता है, तो ये जो है वो सीखना कहा जाता है। और व्यवहार में होने वाला जो स्थायी परिवर्तन होता है ये अधिगम की एक ऑफिशियल जो आपकी डेफिनेशन होती है उसके तौर पर आप देखते हैं। अगला पॉइंट है हमारा कि सीखने का वह सिद्धांत जो केवल अवलोकित व्यवहार पर निर्भर है वह जुड़ा है तो किससे, सीखने के व्यवहारात्मक सिद्धांत से, यही आपका सही हो जाएगा। अगला है अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या जो है वो करता है, तो ये जो है वो गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक या गेस्टाल्टवाद जो है वो करता है। अगला है कौशल सीखने की पहली अवस्था जो है वो कौन सी है, तो ये जो है वो अनुकरण है। अनुकरण आप जानते हैं शैशवावस्था की जो प्रमुख विशेषता है उसमें आता है, बच्चे आपको देखते हैं, दोहराते हैं, वही सारी चीज़ें हमारी अनुकरण में आती है। लास्ट हमारा पॉइंट है प्रयास और भूल सिद्धांत के प्रतिपादक जो है वो कौन है, तो ये जो है वो थॉर्नडाइक हैं। जैसे कि मैं सभी वीडियो में जो है आपसे एक ना एक प्रश्न आपसे ज़रूर पूछता हूं, तो इस वीडियो का आपका ये प्रश्न है कि जो जीन पियाजे थे वो जो है वो कहाँ के रहने वाले थे, तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि पियाजे जो है वो कहाँ के रहने वाले थे। सभी प्रश्न से कहीं ना कहीं ये एक नतीजा निकलता है कि आप उनको ढूंढेंगे, दूसरे के कमेंट देखेंगे तो एक पर्टिकुलर प्रश्न तो आपको याद ही हो जाएगा। तो आपको बताना है जीन पियाजे जिनका जन्म जो है 1896 में हुआ था, कहाँ हुआ था, वो आपको जो है वो कमेंट सेक्शन में टाइप करके बताना है। उत्तर मैं जो है इसका कमेंट में ही दे दूंगा, हालांकि सभी लोग सही उत्तर दे देते हैं तो मुझे जो है वो ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, कुछ नए पॉइंट के साथ। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.